Hello dear student, welcome to PhysicsNama. आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 Science का चैप्टर लाइट का topic image formation by spherical mirror के बारे में स्टडी करेंगे। तो चलिए आज का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं, image formation by spherical mirror. तो इसमें हम एक Concave Mirror लेते हैं, एक एक्सपेरिमेंट करेंगे और देखेंगे कि Concave Mirror में Concave Mirror में इमेज कहाँ कहाँ फॉर्म होता है। अगर ऑब्जेक्ट का पोजीशन अलग अलग जगह पर रखते हैं तो उसका जो इमेज होगा वह कहाँ कहाँ बनता है। तो यह एक Concave Mirror है और इसका यह जो पॉइंट है इसका Pole है। Pole क्या होता है, यह जो मिरर है इसका मिड पॉइंट को Pole बोलते हैं और इसको कैपिटल पी से डिनोट करते हैं। तो ये यह मिरर में एक स्टैंड लगा हुआ है और यह एक लाइन है और ये टेबल पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं और यह जो Pole है इस लाइन पर, इस लाइन के ऊपर होना चाहिए। यह जो Pole है, Pole का जो पोजीशन है इस लाइन के ऊपर होना चाहिए। और दो और पैरेलल लाइन हम ड्रॉ करेंगे और यह हो गया जो Concave Mirror है इसका Principal Axis हो गया और यह जो पॉइंट है Principal Focus हो गया। और हम Principal Focus को कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं और हम लोग Principal Focus से निकालने के लिए इसके पहले वाले वीडियो में देखा था, क्या करते हैं कि जो Concave Mirror है उसको हम लोग सन की तरफ रखते हैं, सन की तरफ जो रिफ्लेक्टिंग इसका जो सरफेस है वह सन की तरफ रखते हैं। तो एक पॉइंट पर बहुत ही ब्राइट, एक छोटा सा, बहुत ही छोटा सा ब्राइट लाइट दिखाई देता है। तो यह जो लाइट है यह सन का इमेज है। जो अगर हम सन की तरफ इसको करके एक ब्राइट लाइट दिखाई देगा जिस पॉइंट पर, वह सन का इमेज रहता है। तो वह उस यह जो पॉइंट हो जाएगा यह Concave Mirror का Principal Focus हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें एक पैरेलल जो लाइन है यह Principal Focus के नीचे रहेगा और यह दूसरा जो पैरेलल लाइन है यह हो जाएगा Centre of Curvature के नीचे। Centre of Curvature क्या होता है, यह जो मिरर है जिस स्फीयर का यह जो पार्ट है यह मिरर, उस स्फीयर का जो सेंटर होगा वह हो जाएगा Centre of Curvature. और यह यहाँ से Pole से जो फोकस का दूरी होता है वह इक्वल होगा फोकस से Centre of Curvature के इक्वल होगा। तो हम लोगों ने कुछ टर्म को समझ लिया, centre of curvature, principal focus और Pole. अब हम एक एक ऑब्जेक्ट लेंगे और इसको अलग अलग पोजीशन पर रखेंगे और देखेंगे कि उसका इमेज कहाँ फॉर्म हो रहा है। तो सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट को हम जो Centre of Curvature है उससे दूर रखते हैं, मिरर की तरफ नहीं, मिरर के अपोजिट डायरेक्शन में उससे दूर रखते हैं, beyond centre of point, centre of curvature रखते हैं। तो यह जो कैंडल है, ये कैंडल हम लेते हैं, इसको हम यहाँ पर रखते हैं और इसका देखते हैं कि इमेज कहाँ फॉर्म हो रहा है। तो अभी हमें इसका इमेज दिखाई नहीं दे रहा है, तो हम क्या करते हैं, इसका इमेज को देखने के लिए क्या करेंगे कि एक प्लेन शीट लेंगे, पेपर का शीट लेंगे और इसको हम मिरर की तरफ धीरे धीरे लाएंगे। अगर मिरर की तरफ धीरे धीरे हम लाते हैं तो हम देखते हैं कि जब यहाँ पर यह पेपर का शीट आ गया तो इस पर एक जो कैंडल है इसका यह इमेज इस पर दिखाई दे रहा है। तो यानी इस जो यह जो कैंडल है इसका इमेज यहाँ बन रहा है। और देखिए इसका इमेज को हम एग्जामिन करते हैं कि इसका इमेज कैसा है। तो यह देखिए इसका इमेज जो है कैंडल के साइज से छोटा है और साथ में इन्वर्टेड है, या जो कैंडल का इमेज है या यहाँ पर इसका इन्वर्टेड इमेज बना हुआ है और साइज में भी छोटा है। तो इसे हम क्या हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं कि अगर यह Centre of Curvature के बियॉन्ड में कोई ऑब्जेक्ट है तो उसका इमेज कहाँ बन रहा है, फोकस और Centre of Curvature के बीच में बन रहा है। और साथ में जो इमेज बन रहा है वह जो ऑब्जेक्ट का जो साइज है उसे छोटा है और साथ में इन्वर्टेड इमेज है, यानी इसका उल्टा इमेज है। अब हम नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट करते हैं। अब क्या करते हैं कि जो कैंडल है उसको हम Centre of Curvature के पास रखते हैं, या टेबल पर यह जो लाइन है Centre of Curvature के नीचे लाइन है, तो इस लाइन पर हम इस कैंडल को रखते हैं। अब इसका इमेज को हम देखते हैं कहाँ फॉर्म हो रहा है। फिर हम वही पेपर के शीट को लाएंगे और उसको धीरे धीरे मिरर की तरफ ले जाएंगे। तो मिरर की तरफ हम लाते हैं तो देखते हैं कि यह जो पेपर का सीट है यह Centre of Curvature के पास आ रहा है, तो उसी समय इसका यह इमेज भी इस पर पेपर सीट पर इसका इमेज दिखाई दे रहा है। तो इस इमेज को हम एग्जामिन करते हैं तो यह देखते हैं कि इसका जो साइज है, इमेज का साइज और ऑब्जेक्ट का साइज दोनों इक्वल है और साथ में क्या है, ए, लेकिन साइज इक्वल है लेकिन इमेज क्या है, इसका इन्वर्टेड इमेज है, ऑब्जेक्ट का इन्वर्टेड है, यानी ऑब्जेक्ट का उल्टा है। तो अगर हम इसे हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं कि अगर Centre of Curvature पर कोई ऑब्जेक्ट रखते हैं और Concave Mirror है से उसका इमेज जो देख बन, जो बन रहा है वह Centre of Curvature पर ही बन रहा है, उसका साइज इक्वल है, इमेज और ऑब्जेक्ट का दोनों का साइज इक्वल है, लेकिन यह एक दो, दोनों एक दूसरे के उल्टे हैं, यानी इन्वर्टेड इमेज बन रहा है। अब हम नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट करते हैं। अब इमेज को हम क्या करते हैं, फोकस और Centre of Curvature के बीच में रखते हैं, या फोकस के सेंटर का लाइन है, फोकस के नीचे का लाइन है और या Centre of Curvature का नीचे के नीचे का लाइन है, और इन दोनों के बीच में हम यह कैंडल को रखते हैं। अब इसका इमेज हम हम देखते हैं। फिर हम पेपर शीट को धीरे धीरे मिरर की तरफ लाते हैं और देखते हैं कि इसका जो इमेज है वह कहाँ फॉर्म हो रहा है। तो अब जो इमेज है वो आप देखिए अभी ये Centre of Curvature के बियॉन्ड फॉर्म हो रहा है। अगर जो ऑब्जेक्ट है सेंटर और Centre of Curvature और फोकस के बीच में है तो जो इमेज फॉर्म हो रहा है यह Centre of Curvature के बियॉन्ड हो रहा है। और इसका जो साइज है, जो इमेज का साइज है वह जो ऑब्जेक्ट है उसके साइज से बड़ा है और लार्जर लार्ज है, इसके साइज से लार्ज साइज इमेज का है और साथ में यह इन्वर्टेड है। अब हम नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट करते हैं। अब क्या करते हैं कि जो ये ऑब्जेक्ट है इसको हम फोकस के पास रखते हैं, तो फोकस के पास रखते हैं तो इसका इमेज को हम देखते हैं कहाँ फॉर्म हो रहा है। तो फोकस पर जो ऑब्जेक्ट है उसका इमेज हमें नहीं दिखाई दिया। हम पेपर को शीट को मिरर की तरफ लाए लेकिन उस पर उसका इमेज हमें नहीं दिखाई दिया। ये देखिए हमें इसका इमेज नहीं दिखाई दे रहा है। तो लेकिन तो इसका इमेज कहाँ गया? तो इसका जो इमेज है, अगर फोकस पर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसका इमेज कहाँ बन रहा है? इसका इमेज बन रहा है इन्फिनिटी पर। इसका इमेज कहाँ बन रहा है? इन्फिनिटी पर बन रहा है। इसके लिए हमें इसका इमेज दिखाई नहीं दे रहा है। तो अब हम नेक्स्ट ऑब्जेक्ट का पोजीशन को हम चेंज करते हैं। अब हम फोकस और Pole के बीच में इमेज को रखते हैं। तो फोकस और Pole के बीच इमेज को रखते हैं तो अब देखिए इसका इमेज कहाँ बन रहा है। इसका इमेज अब बन रहा है मिरर के पीछे, behind the mirror, behind the mirror image बन रहा है। और इसका जो साइज है, इमेज का साइज देखिए इससे बड़ा है, लार्ज है और साथ में यह इन्वर्टेड नहीं है। जैसा यह इमेज है वो वैसा ही, सॉरी, जैसा ऑब्जेक्ट का पोजीशन है वैसा ही इमेज का भी पोजीशन है, सिर्फ इसका साइज बड़ा है और यह बिहाइंड द इमेज बन रहा है। यानी इसको हम लोग स्क्रीन पर नहीं देख सकते हैं या इसको टच भी नहीं कर सकते हैं। जैसा आप अगर हम लोग यहाँ पर इमेज ऑब्जेक्ट को रखा था, सेंटर पर रखा था और Centre of Curvature पर रखा था, तो उसके इमेज को हम लोगों ने पेपर शीट पर दिखाया था। तो इस केस में इसका इमेज जो है यह Pole मिरर के बिहाइंड बन रहा है, लेकिन साइज इसका बड़ा है। तो हम लोगों ने क्या देखा कि अगर ये जो ऑब्जेक्ट है वह फोकस से, से बियॉन्ड है तो उसका इमेज उल्टा बन रहा है, इन्वर्टेड बन रहा है, लेकिन अगर और वर्चुअल बन रहा है और, और सॉरी रियल बन रहा है, क्योंकि ये या जो जिसको हम जो इमेज को हम लोग किसी स्क्रीन पर ले सकते हैं उसको हम लोग रियल इमेज बोलेंगे। और इस केस में फोकस और Pole के बीच में अगर ऑब्जेक्ट है तो उसका इमेज क्या है, वर्चुअल है, इसको हम लोग टच नहीं कर सकते हैं और इमेज यह बड़ा भी है और लेकिन यह इन्वर्टेड भी नहीं है। बाकी के केस में इन्वर्टेड इमेज बना था और इस केस में इन्वर्टेड इमेज नहीं है। तो आज का यह वीडियो समाप्त हुआ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग रे के द्वारा, लाइट रे के द्वारा इमेज फॉर्मेशन के बारे में स्टडी करेंगे। तो thank you, thank you for watching.